नमस्कार वन इंडिया हिंडी में आपका स्वागत है मैं हूँ राधिका पॉश आमावस्या इस दिन का विशेश महत्व है इस बार पॉश आमावस्या 13 जनवरी दिन बुद्वार को पड़ रही है पांचांग के नुसार पॉश महिने के कृष्ण बक्ष की अंतिम तिथी को ही पॉश आमावस्या कहते हैं ऐसी मानता है कि इस दिन धार मिकारे, इसनांदान, पूजा बाठ और मंत्रों का जाब करना बहुत ही लाभकारी होता है आपके सारे गश्टों का निवारन इस दिन होता है साथ ही आपकी सारी मनो कामनाएं इस दिन पूजा करने से पूरी हो जाती हैं अमावस्या तिथी का प्रारम 12 जनवरी 2021 दोपहर 12 बचकर 22 मिनट से शुरू होगा और तिथी की समाप्ती 13 जनवरी 2021 सुभा 10 बचकर 29 मिनट पर समाप्त होगी धारमिक और जोतिशी दृष्टी से ये तिथी महत पूर मानी जाती है अमावस्या तिथी को बूरे कर्म और नकरातपक विजारों से व्यक्ति को दूर रहना चाहिए इस दिन व्रत रखने की मानिता भी है पित्र दोश और काल सर्प दोश से मुक्ती मिल जाती है इस दिन गंगा नदी में डुक्की लगाने से भक्तों को मोक्ष की प्राप्ती होती है ऐसा भी माना जाता है कि जिन लोगों की कुंडली में पित्र दोश या संतान ही नियोग होता है उन्हें पोश आमावस्या के दिन उपवास रखने से लाब हो सकता है इस दिन सवेरे स्नान करें सूरे देफ को जल अरपित करें लाल पुश्प और लाल चंदन डाल कर अरगे दें पित्रों को प्रसंद करने के लिए इस दिन रथ किया जाता है पिपल के पेड़ और तुलसी के बौधे को जल अवश्य अरपित करें अमावस्या के दिन शाम के समय पीपल के पेड़ के नीचे चो मुखी दीपक चलाएं पित्रों के नाम से दान अवश्य करें इस दिन कई शुब अनुष्ठान भी किये जाते हैं जोतिश के अनुसार अमावस्या तिथी को धार्मिक और अध्यात्मिक चिंतन मनन के लिए श्रेष्ठ माना गया है इस दिन सुर्य और चंद्रमा एक ही राशी में होते हैं जिस तरह से अमावस्या तिथी को चंद्रमा किसी को दिखाई नहीं देता है और उसका प्रभाव शीर होता है इसी तरह का प्रभाव इंसान के जीवन में भी रहता है अमावस्या को जनम लेने वाले व्यक्ति की कुंडली में चंद्र दोश रहता है और उस व्यक्ति का चंद्रमा प्रभाव शाली नहीं रहता है इस खबर में फिलहाले ताही तमाम अपडेट्स के लिए बने रहे वन इंडिया के साथ